जय हिंद। Study basera के नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक हार्दिक स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज के सेशन का जो पहला प्रश्न है इसके बारे में हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे क्वेश्चन, और इसके बारे में डिटेल हम लोग आज के वीडियो में समझेंगे। Hepatitis B Virus टीका किसने विकसित किया था, किनके द्वारा यह टीका विकसित किया गया था, और इससे संबंधित hepatitis B Virus क्या होता है, कैसे होता है, किस अंग में होता है, पूरा कंप्लीट डिटेल हम लोग समझेंगे। तो इस प्रश्न का सही जवाब, जवाब हो जाएगा option A doctor Baruch Blumberg. Option A doctor Baruch Blumberg. Doctor Baruch Blumberg ने Hepatitis B Virus का टीका और इसकी, इसका Hepatitis B Virus की खोज और इसके टीका का भी खोज इन्होंने किया था। और कब किया था? 1967 में। 1967 में इसकी खोज की थी। 1967 इन्होंने खोज की थी। और ये 1976 में, 1976 में इन्हें फिजियोलॉजी के क्षेत्र में इसी खोज के लिए, Hepatitis B Virus की खोज के लिए और इसे टीके की खोज के लिए नोबेल प्राइज मिला था। किनके साथ? संयुक्त रूप से डेनियल कार्टन गटजेस्ट, इनके साथ संयुक्त रूप से दोनों को ही मिला था 1976 में। ये ध्यान रखिएगा, 67 है, यहाँ 76 है, बस 6 और 7 का अंतर ये ध्यान रखिएगा। 76 में नोबेल प्राइज मिला था, 67 इन्होंने खोज की थी। डॉक्टर बारूक ब्लम्बर्ग का जन्मदिन 28 जुलाई को होता है और इन्हीं के जन्म दिवस के अवसर पर 28 जुलाई को विश्व हेपेटाइटिस दिवस मनाया जाता है। तो इन किनके जन्म दिवस के अवसर पर? डॉक्टर बारूक ब्लम्बर्ग, जिन्हें कि 1976 में नोबेल प्राइज मिला था। और इनके जो पहले जो मनाया जाता था विश्व हेपेटाइटिस दिवस, वो द-, वो 19 जुलाई को मनाया, सॉरी 19 मई को मनाया जाता था, परंतु अभी 2010 से यह 28 जुलाई को मनाया जाता था, मनाया जाता है। 19 मई को पहले मनाया जाता था, परंतु 2010 से 28 जुलाई को मनाया जाता है। हेपेटाइटिस विषाणु, जीवाणु और परजीवी किसी भी से हो सकता है, तीनों ही तरह से हो सकता है। हेपेटाइटिस के प्रमुख वायरस क्या क्या है? ए, बी, सी, डी और ई। इन पांचों को वायरल हेपेटाइटिस कहते हैं, वायरल हेपेटाइटिस कहते हैं। इस तरह से आज की वीडियो हम लोग देखा Hepatitis B Virus के बारे में कंप्लीट हम लोग देखा, किन के जन्म दिवस के अवसर मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है, कंप्लीट हम लोगों ने देखा है। और Hepatitis B Virus क्या है? तो यकृत यानी कि लीवर, ये लीवर के सूजन से संबंधित बीमारी है। लीवर को यह डैमेज करता है, इससे संबंधित यह बीमारी है। ये कितने तरह के होते हैं? 5 प्रकार के, ए, बी, सी, डी और ई।
ऐसे ही यूनिक प्रश्नों के लिए Study basera चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। जय हिंद।